Hello friend, welcome in OM Nursing Academy. मैं अनिल काटीवाल आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ेंगे Oxygen Therapy के बारे में। मैंने पहले भी Oxygen Therapy पे एक वीडियो बनाया था, लेकिन वो बहुत पहले का वीडियो था, तो जो उसकी क्वालिटी वो एकदम से मतलब कम ही थी, यानी उसकी ना तो आवाज़ वो क्लियर आ रही थी और ना जो स्क्रीन है वो भी ठीक से नहीं दिख रही थी। इसीलिए बहुत से स्टूडेंट मेरे को कंप्लेन कर रहे थे कि सर वो वीडियो साफ ही नहीं चल रहा। तो इसीलिए मैं इस वीडियो को वापस से रिवाइज कर रहा हूँ और इस वीडियो में मैंने वैसे कुछ नए पॉइंट भी ऐड किए हैं जो नए एग्जाम में आए हैं। और बात करूँ मैं Oxygen administration की, तो आपको पता है कि इसमें क्वेश्चन हमेशा आते रहते हैं, इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में इसमें से एक या दो क्वेश्चन तो पूछ ही लेते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखिए।
इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं इसके इंट्रोडक्शन की कि Oxygen Therapy है उसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है। जो भी Oxygen Therapy है उसकी जो भी बॉडी में ऑक्सीजन की नीड है उसको फुलफिल करने के लिए जो भी पेशेंट है उसमें हाइपोक्सेमिया हाइपोक्सिया उसको ट्रीट करने के लिए हम क्या कर देते हैं पेशेंट को, Oxygen Therapy. इंडिकेशन कौन कौन से इंडिकेशन होंगे, कब उसको ज़रूरत पड़ेगी, उसमें देखिए डिस्निया, डिस्निया में हम देते हैं oxygen, respiratory problem, myocardial infarction, major burn, shock और एनीमिया। इन कंडीशन में पेशेंट को है ऑक्सीजन की नीड होती है। ठीक है, next method of oxygen administration, जो भी Oxygen administration है उसके मेथड क्वेश्चन इसी से आता है। इसमें फर्स्ट हम बात करेंगे नेज़ल कैनुला। नेज़ल कैनुला को नेज़ल प्रोंग्स के नाम से भी जानते हैं। इसके अंदर लो रेट फ्लो से क्या दिया जाता है, ऑक्सीजन दिया जाता है। ठीक है, लो फ्लो रेट से हम ऑक्सीजन देते हैं। जो भी मोस्टली जो सीओपीडी वाले पेशेंट है, सीओपीडी वाले पेशेंट है उसके अंदर नेज़ल कैनुला का यूज किया जाता है, जो लॉन्ग टर्म यूज़ है। ठीक है, क्योंकि सीओपीडी वाले पेशेंट है वो क्या होती है, सीओपीडी डिजीज़ है, ये प्रोग्रेसिव होती है और लंबे समय तक चलती रहती है, तो उनको ऑक्सीजन की नीड है वो लंबे टाइम तक रहेगी, तो ये क्या है, लॉन्ग टर्म यूज्ड है। ठीक है, फ्लो रेट कितनी है, फ्लो रेट में एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, एक से छः लीटर। ठीक है, नॉर्मली जो चार लीटर है, एक से चार लीटर है वो काम में लेते हैं, लेकिन जो इसकी फ्लो रेट है वो पूरी टोटल कितनी है, एक से छः लीटर। ऑक्सीजन कंसंट्रेशन चौबीस से चौवालीस परसेंट, ठीक है, twenty four to forty four percent. ये नेज़ल कैनुला के बारे में वापस से इसको नेज़ल प्रोंग्स के नाम से भी जानते हैं, लो फ्लो रेट से देते हैं। सीओपीडी वाले पेशेंट है उसमें काम में लिया जाता है क्योंकि इसका यूज़ है वो लॉन्ग टर्म के लिए भी होता है। नेक्स्ट फ्लो रेट एक से छः लीटर पर मिनट। ऑक्सीजन कंसंट्रेशन कितनी है, चौबीस से चौवालीस परसेंट। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो नेज़ल कैनुला है वो होती कैसी। ये आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये क्या है, एक नेज़ल कैनुला। इसमें जो ये देखिए ये प्रॉन्ग्स है, ये किस में इंस्टॉल किए जाते हैं, जो भी नॉन स्टील है उसके अंदर, और फिर साइड से जो भी ईयर है वहाँ से इसे इसको फिक्स किया जाता है। ठीक है, ये देख सकते हो ये क्या है, एक नेज़ल कैनुला। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे नेजल कैथेटर की। नेजल कैथेटर है, यह हॉस्पिटल में मोस्ट कॉमन मेथड है काम में लिया जाने वाला, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, most common method which is used in hospital, वो क्या है, नेजल कैथेटर। अगर ऑप्शन में नेजल कैथेटर नहीं हो, अगर नेजल कैनुला हो तो आपको नेजल कैनुला करना पड़ेगा, अगर दोनों हो तो आप नेजल कैथेटर को चूज करोगे, ठीक है, क्योंकि कई जगह पे नेजल कैनुला भी दिया हुआ है। अगर आप इंटरनेट पर सर्च करोगे तो वहाँ पे आपको नेजल कैनुला देखने को मिलेगा। अगर ऑप्शन में नेजल कैथेटर नहीं हो, नेजल कैनुला हो तो आप नेजल कैनुला राइट आंसर मानोगे। अगर नेजल कैथेटर और नेजल कैनुला हो तो आप नेजल कैथेटर को ही आंसर मानोगे, ठीक है। इसमें नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट बात, जो भी नेजल कैथेटर है इसकी पोजीशन चेंज करते रहेंगे एवरी एट आवर्स, क्योंकि यह जो भी नोज है उसे इंसर्ट करके बॉडी में प्रवेश करवाई जाती है नॉस्ट्रिल से, तो हर आठ घंटे से जो नॉस्ट्रिल्स है उसकी पोजीशन चेंज करते हैं, मतलब जो ट्यूब है राइट से लेफ्ट में डालते हैं, फिर लेफ्ट से निकाल कर आठ घंटे बाद में राइट नॉस्ट्रिल्स में, ठीक है। फ्लो रेट कितनी होगी इसकी, वैसी होगी जैसे नेजल कैनुला की है, एक से छः लीटर पर मिनट, वैसी concentration same as nasal cannula कितनी, चौबीस से चौवालीस परसेंट, ठीक है। देखिए ये क्या है, एक नेजल कैथेटर एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, इसीलिए हम मैं इसके जो भी डायग्राम है उसका भी यूज़ कर रहा हूँ। ये क्या है, नेजल कैथेटर, आप देख सकते हो इसको नॉस्ट्रिल के द्वारा इंसर्ट करवाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे फेस मास्क। फेस मास्क है जो हॉस्पिटल में है, कौन कौन से किस तरह के फेस मास्क काम में लिए जाते हैं उनके बारे में, उनके टाइप्स के बारे में। हॉस्पिटल में मेनली चार तरह के फेस मास्क है वो काम में लिए जाते हैं। उसमें फर्स्ट देखेंगे हम सिंपल फेस मास्क के बारे में, पार्शियल फेस मास्क के बारे में देखेंगे, Nonrebreather Mask के बारे में देखेंगे और वेंचुरी मास्क के बारे में देखेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं simple face mask. Simple face mask है, इसको शॉर्ट टर्म यूज़ के लिए काम में लिया जाता है जो इमरजेंसी कंडीशन है उसके अंदर, ठीक है। इंपॉर्टेंट है सिंपल फेस मास्क, इसको हम शॉर्ट टर्म यूज़ के लिए काम में लेते हैं। इसकी फ्लो रेट कितनी होगी, पाँच से आठ लीटर पर मिनट। आपको फ्लो रेट याद करनी होगी, इसकी कितनी है, पाँच से आठ लीटर पर मिनट। ऑक्सीजन कंसंट्रेशन चालीस से साठ परसेंट और जो मिनिमम फ्लो रेट है ये हम कितनी रखेंगे, इसकी रखेंगे फाइव लीटर पर मिनट। इंपॉर्टेंट है ये लाइनें, ठीक है। वापस से इसको रिवाइज कीजिए। शॉर्ट टर्म यूज़ के लिए काम में लेते हैं इमरजेंसी कंडीशन के अंदर। फ्लो रेट है पाँच से आठ लीटर पर मिनट, ऑक्सीजन कंसंट्रेशन चालीस से साठ परसेंट और मिनिमम फ्लो रेट से देते हैं, मिनिमम फ्लो रेट कितनी होगी, पाँच लीटर पर मिनट। नेक्स्ट देखिए ये क्या है, आप देख सकते हो ये सिंपल फेस मास्क है। आपको यहाँ पे एक्सहेलेशन जो भी पोर्ट है वो देखने को मिलेंगे। और ये एक आप स्टेप देख सकते हो, ये क्या है, इसको पीछे बाइंड करने के लिए, पीछे से मतलब हम इसको टाई कर सकते हैं फेस के साथ में।
नेक्स्ट है पार्शियल रीब्रीथर मास्क। इसके अंदर आपको मास्क के साथ में एक रिजर्वर बैग देखने को मिलता है। ये क्या करता है, जो एक बटा तीन एक्सटर्नल हेयर है उसको ब्रीथ करने के लिए काम में लेते हैं। फ्लो रेट कितनी होगी, छः से पंद्रह litre per minute. Oxygen concentration seventy to eighty percent. Partial rebreathing mask से अभी तक इतना कोई क्वेश्चन आया नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Nonrebreather Mask, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें देखिए ये एक प्लास्टिक मास्क है जो किसके साथ में जुड़ा रहता है, रिजर्वर के साथ में। इसके अंदर क्या पाया जाता है, इसके अंदर जो भी आप मास्क देखोगे इसमें एक वन वे वाल्व देखने को मिलेगा, जो क्या करता है वो प्रिवेंट करता है जो कि रूम है उसकी एयर को, और जो एक्सल एयर है उसको किस में डालता है, बैग के अंदर, ठीक है। जो भी रिजर्वेयर बैग है उसके अंदर जो एक्सल एयर है उसको अंदर डाल देता है और जो रूम की एयर है उसको प्रिवेंट करने का काम करता है। नेक्स्ट है, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, आप एग्जाम में से इसमें से कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, इसको ध्यान से देखना। Nonrebreather Mask है, ये ऑक्सीजन का मेथड है जो highest percentage oxygen concentration delivery का काम करता है। एग्जाम में क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, highest percentage oxygen concentration delivery system कौन सा मेथड काम में लेते हैं, वो है Nonrebreather Mask, ठीक है। वापस से highest percentage oxygen concentration delivery system किसके द्वारा, Nonrebreather Mask के द्वारा। इसकी फ्लो रेट कितनी होती है, दस से पंद्रह लीटर पर मिनट। इसकी देखिए ऑक्सीजन कंसंट्रेशन इंपॉर्टेंट कितनी है, ninety five to hundred percent important है, ठीक है। वापस से रिवाइज कीजिए, इस ये एक प्लास्टिक मास्क है जो रिजर्वेयर बैग से जुड़ा रहता है। इसमें मास्क में वन वे वाल्व पाया जाता है जो रूम की एयर को क्या करता है, प्रिवेंट करता है, और जो एक्सेल एयर है उसको रिजर्वेयर बैग में डालता है। Highest percentage oxygen concentration delivery system है कौन सा, Nonrebreather Mask. इसकी फ्लो रेट कितनी है, दस से पंद्रह लीटर पर मिनट। तो जो ऑक्सीजन कंसंट्रेशन है वो कितनी होगी, ninety five to hundred percent, ठीक है। ये लाइनें इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट इसमें देखिए इसके डायग्राम के बारे में, ये क्या है, ये एक है नॉन रीब्रीथिंग मास्क, ये नॉन रीब्रीथिंग मास्क है और ये इसके साथ में ये क्या है, ये इसका रिजर्वोयर बैग है, ठीक है। एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। और इसके वन साइड में क्या देखने को मिलेगा, वन वे वाल्व देखने को मिलेगा और एक साइड में एक्सहेलेशन पोर्ट, ठीक है। ये और स्टेप है, वो बाइंड करने के लिए काम में आता है, उसको अटैच करने के लिए काम में आता है फेस के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है हम बात करेंगे वेंचुरी मास्क की। ये किसके बारे में, वेंचुरी मास्क, हम इसको एयर इंट्रेनमेंट मास्क के नाम से भी जानते हैं, इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, वेंचुरी मास्क, इसको एयर इंट्रेनमेंट मास्क के नाम से भी जानते हैं। इसका एक नाम और है वेंटी मास्क, ठीक है। अब इसका जो लाइन है ये देखना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इसे हम मोस्ट एक्यूरेट फिक्स मोस्ट एक्यूरेट यानी एक्यूरेट और फिक्स है जो ऑक्सीजन कंसंट्रेशन डिलीवरी सिस्टम का ये मेथड है। कौन सा है? Accurate oxygen concentration delivery system का मेथड है। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, ये दो से तीन बार आया हुआ है। इसकी फ्लो रेट कितनी है? दो से पंद्रह लीटर पर मिनट। ऑक्सीजन कंसंट्रेशन कितनी है? चौबीस से साठ परसेंट। यूज जो भी एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस वाले पेशेंट है उसमें मोस्टली ये काम में लिया जाता है। वापस से रिवाइज कीजिए, इंपॉर्टेंट लाइनें हैं। मोस्ट एक्यूरेट और जो फिक्स है ऑक्सीजन कंसंट्रेशन डिलीवरी सिस्टम का ये मेथड है। फ्लो रेट कितनी है? Two to fifteen litre per minute. Oxygen concentration twenty four to sixty percent. जो भी एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस वाले पेशेंट है उसमें मोस्टली ये काम में लिया जाता है। वेंचुरी मास्क को हम एयर इंट्रेनमेंट मास्क के नाम से भी जानते हैं। अदर नाम क्या है? Venti mask. अब हम बात करेंगे जो भी वेंटी मास्क है उसके कलर कोड जेट एडेप्टर की। जो भी जेट एडेप्टर है उसके अलग अलग कलर के आधार पे जो फ्लो रेट है, ऑक्सीजन कंसनट्रेट है, वो अलग अलग है। तो इसमें फर्स्ट देखिए, इसमें फर्स्ट है ब्लू कलर कोड। इसकी फ्लो रेट कितनी होगी? दो लीटर पर मिनट। कितनी ऑक्सीजन कंसंट्रेशन होगी? Twenty four percent. Next white four litre per minute, twenty eight percent इसकी concentration rate. Orange six litre per minute, thirty one percent इसकी oxygen concentration. Yellow eight litre per minute, thirty five percent इसकी oxygen concentration. Red ten litre per minute, forty percent इसकी ऑक्सीजन कंसंट्रेशन। और इसमें लास्ट है ग्रीन फिफ्टीन लीटर पर मिनट इसकी फ्लो रेट है और ऑक्सीजन कंसंट्रेशन है सिक्सटी परसेंट। मैंने इसको याद करने का एक तरीका और बना रखा है। जैसे एक गाना आया था ब्लू आइज हिप्नोटाइज, वैसे ही ब्लू वाइट ओए रेड ग्रीन, ठीक है, ये नाम याद रखना, blue white ओए red green, blue white ओए रेड ग्रीन। इसमें जो ब्लू है उसकी दो, चार, छः, आठ, दस, ये आपको यहाँ पे दो दो लीटर का इसमें फ़र्क आएगा, ठीक है, ब्लू वाइट ओए रेड ग्रीन। और लास्ट में जो ग्रीन है उसमें फिफ्टीन, ठीक है, आराम से याद करने की ये इसका मेथड है। वापस से देखिए, ब्लू वाइट ओए रेड ग्रीन, ठीक है, याद कर सकते हो दो दो के सेट में, ब्लू वाइट ओए रेड ग्रीन। इन सभी में दो दो का फासला है, दो से लेके दस तक आप देख सकते हो दो का फासला है, यानी ब्लू वाइट, ब्लू दो लीटर, वाइट चार लीटर, ऑरेंज छः लीटर, येलो आठ लीटर और रेड टेन लीटर, ये इनकी फ्लो रेट है। और ग्रीन का बस अलग है, ग्रीन है उसकी फिफ्टीन लीटर है, सबसे ज़्यादा है।
और सिक्सटी परसेंट इसकी ऑक्सीजन कंसनट्रेशन है। एग्जाम में दो बार क्वेश्चन आया था, वो आया था रेड से, ठीक है। रेड है, इसके कलर कोड है, इसकी जो फ्लो रेट है वो कितनी है, ten litre per minute. Oxygen concentration कितनी है, फोर्टी परसेंट। याद करने का फिर से एक तरीका याद रखना, ब्लू वाइट और रेड ग्रीन। फ्लो रेट दो चार छः आठ दस और पंद्रह, ठीक है। ऑक्सीजन कंसंट्रेशन भी पूछ लेते हैं, अभी तक पूछा गया था वो पूछा गया था फोर्टी परसेंट रेड की, ठीक है। तो आपको सभी की याद रखनी है। सबसे ज़्यादा कितनी है, सिक्सटी परसेंट, किसकी, ग्रीन की। सबसे कम ब्लू फोर ट्वेंटी फोर परसेंट, ठीक है, टू लीटर पर मिनट, ये इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट है ये डायग्राम आप देख सकते हो, ये क्या है, ये एक है वेंचुरी मास्क। आप इसमें यहाँ पे देख सकते हो ये क्या है, जो कलर कोड अडेप्टर थे वो इसके अंदर लगा रखा है, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग हम उसको फिक्स एक्यूरेट क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। ये क्या है, इसमें आप देख सकते हो ये क्या है, ये कलर कोड अडेप्टर है। अकॉर्डिंग जो भी नीड है पेशेंट की उसके अकॉर्डिंग हम उसको क्या देते हैं, फ्लो रेट ऑक्सीजन कंसंट्रेशन देते हैं, ठीक है। अलग अलग इसके आप देख सकते हो अलग अलग कोड के ये क्या है, जो भी ऑक्सीजन अडेप्टर है वो इसमें काम में लिए जाते हैं। नेक्स्ट देखिए ऑक्सीजन टेंट के बारे में, इसका यूज़ किसके अंदर करते हैं, पीडियाट्रिक यूज के लिए करते हैं। फ्लो रेट कितनी है इसकी, दस से पंद्रह litre per minute. Oxygen concentration eighty to ninety percent. ये आप देख सकते हो इसमें डायग्राम में, ये क्या है, ऑक्सीजन टेंट है। किसके लिए काम में लेते हैं, पीडियाट्रिक के लिए, ठीक है। पीडियाट्रिक के लिए काम में लिया जाता है। दस से पंद्रह लीटर पर मिनट इसकी फ्लो रेट है। ऑक्सीजन कंसंट्रेशन कितनी है, नाइन्टी परसेंट। डायग्राम आप इसका देख सकते हो, ये क्या है, ऑक्सीजन टेंट। नेक्स्ट हम बात करते हैं फेस टेंट की। फेस टेंट इसको फेशियल ट्रॉमा केस में काम में लिया जाता है। जो फेस टेंट है उसको किस काम में लेते हैं, फेशियल ट्रॉमा केस में। फ्लो रेट कितनी है, चार से आठ litre per minute. Oxygen concentration thirty to fifty percent. ये आप डायग्राम देख सकते हो, ये क्या है, ये है फेस टेंट। नेक्स्ट हम बात करेंगे ऑक्सीजन हुड की। जो ऑक्सीजन हुड है ये प्लास्टिक डोम शेप का बना हुआ है। आप देख सकते हो ये क्या है, ये प्लास्टिक का बना हुआ है। कैसी शेप है इसकी, डोम शेप, ठीक है। इनक्लोज इन्फेंट हेड, जो भी इन्फेंट हेड है आप देख सकते हो इसको ढका हुआ, इसको कवर करके रखता है, ठीक है। ये क्या है, ऑक्सीजन हुड। ऑक्सीजन हुड की फ्लो रेट कितनी है, दस से पंद्रह लीटर पर मिनट। नेक्स्ट हम बात करेंगे ट्रांसट्रेकियल कैथेटर। तो जो ट्रांसट्रेकियल कैथेटर है इसको कैसे इंसर्ट करवाते हैं, जो भी ट्रेकिया है, ट्रेकिया के अंदर एक ओपनिंग बनाई जाती है, उसके अंदर से इसको इंसर्ट करवाया जाता है, ठीक है। In tracheostomy oxygen given given by the T collar, जो भी टी कॉलर है उसका यूज में कर, काम में लेते हैं। टी पीस आता है उसका काम में लेते हैं, किसमें, ट्रेकियोस्टोमी में। फ्लो रेट कितनी होगी, One four by two four litre per minute, ठीक है। और oxygen concentration twenty to forty five percent, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो ट्रांस ट्रेकियल कैथेटर वो देखने में कैसी होती है। ये क्या है, ट्रांस ट्रेकियल कैथेटर, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Oxygen Cylinder की। तो इसके अंदर प्रेशर कितना होता है, twenty two hundred L B inch square, ठीक है, बाईस सौ पाउंड के समथिंग। और इसका केजी में देखेंगे तो एक हज़ार के जी पर इंच स्क्वायर, ठीक है, ये इसका इसमें प्रेशर होता है। प्रेशर इन पाइपलाइन, जो भी पाइपलाइन है उसके अंदर प्रेशर कितना होगा, fifty to sixty L B S per inch square. Next है, इसी से क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, कलर कोड बहुत इजी है, सभी के Oxygen Cylinder देखे हुए हैं कैसा उनका कलर होता है। जो टॉप है वो तो वाइट रहेगा और स्टेम है वो ब्लैक रहेगा, जैसे आप डायग्राम में देख सकते हो, टॉप है वाइट और स्टेम है ब्लैक। नेक्स्ट है, ये देख सकते हो आप, ये क्या है, Oxygen Cylinder. नेक्स्ट है, हम बात करते हैं ह्यूमिडिफायर। ह्यूमिडिफायर उसमें एक बॉटल लगी होती है जिसको हम क्या नाम बोलते हैं, वॉल्फ बॉटल। वॉल्फ बॉटल है, यह क्या काम करती है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको ड्राई होने से रोकती है, ठीक है। क्या काम करती है, जो भी म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको ड्राई होने से ये रोकने का काम करती है। और जो भी म्यूकस सिक्रेशन है उसको इजीली एक्सपेक्टोरेंट का काम करती है। इसमें एक मैंने नोट लगा के एक बात लिखी है, ऑक्सीजन गैस सपोर्ट कंबशन। जो ऑक्सीजन गैस है ये किसको सपोर्ट करती है, फायर को, ठीक है। कभी भी आग के पास में Oxygen Cylinder ना रखे। Next, complication of oxygen therapy, एक से दो बार क्वेश्चन इसमें आया हुआ है। जो फर्स्ट वाला है रेट्रोलेंटल फाइब्रोलेजिया, इससे एग्जाम में एक से दो बार क्वेश्चन आया हुआ है। रेट्रोलेंटल फाइब्रोलेजिया ये Oxygen Therapy का कॉम्प्लिकेशन है। कब देखने को मिलता है, जब भी हम प्री मैच्योर न्यू बॉर्न में हाई ऑक्सीजन कंसंट्रेशन देते हैं, ठीक है, हाई ऑक्सीजन कंसंट्रेशन देते हैं, रेगुलर देते हैं, किसको, प्री मैच्योर न्यू बॉर्न में। तो जो न्यू बॉर्न की आईज है उसमें क्या बनने लगता है, फाइब्रस बनने लगता है, जिसे क्या हम बोलते हैं, रेट्रोलेंटल फाइब्रोलेजिया। जो भी प्री मैच्योर न्यू बॉर्न है उसको हम अगर हाई ऑक्सीजन कंसंट्रेशन देंगे तो उसकी आई में फाइब्रेशन बनने लगेगा, उससे जो बेबी है उसमें ब्लाइंडनेस हो सकती है। इसको क्या बोलेंगे, retrolental fibroplasia. Next, Paul Bert effect, oxygen toxicity in C N S, central nervous system में ऑक्सीजन की टॉक्सिसिटी है तो उसको हम क्या बोलेंगे, Paul Bert effect. Next, Lorentz Smith effect. Lorentz Smith effect, इसमें oxygen toxicity in pulmonary system, उसको हम क्या बोलेंगे, लॉर्ड स्मिथ इफेक्ट। अगर सीएनएस में ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी हो उसको पॉल बर्ट इफेक्ट, अगर पल्मोनरी सिस्टम में ऑक्सीजन टॉक्सिसिटी हो उसको लॉरेन स्मिथ इफेक्ट। ठीक।
ये था Oxygen administration के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। OM Nursing Academy के साथ जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।